हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास फोर में Hindi पढ़ेंगे। Hindi में हम क्या कर रहे थे? पार्ट छः पार्ट छः सभी का कंप्लीट हो गया था। पार्ट छः का क्या नाम था बेटा? बालक चंद्रगुप्त। सभी के इसके आंसर क्वेश्चन सभी की कॉपी कंप्लीट हो गई। आज हम क्या करेंगे? पार्ट सात, Inki Bhi Suniye। ठीक है, पेज नंबर निकालिए फिफ्टी थ्री। मनुष्य द्वारा फैलाए जाने वाले प्रदूषण से प्रकृति दुखी है। आइए वृक्ष, नदी, हवा और मिट्टी की व्यथा सुने। किसके बारे में ये? वृक्ष, नदी, हवा और मिट्टी की व्यथा सुने, उनकी कहानी सुने। सभी की उंगली होनी चाहिए। छुट्टियों के दिन चल रहे थे। शेखर अपने माता पिता के साथ नदी के किनारे पिकनिक मनाने गया था। छुट्टियों के दिन चल रहे थे। शेखर किसके साथ गया था? अपने माता पिता के साथ। कहाँ गया था? पिकनिक पर, नदी के किनारे। वह गेंद से खेल रहा था। वह काय से खेल रहा था? गेंद से। खेलते खेलते उसकी गेंद थोड़ी दूर चली गई। खेलते खेलते उसकी गेंद कहाँ चली गई? थोड़ी दूर चली गई। जब वह गेंद उठाने गया तो अचानक उसे कुछ आवाज़ें सुनाई देने लगी। जब वह खेल रहा था तो उसकी गेंद थोड़ी दूर चली गई। जब वह गेंद उठाने गया तो अचानक उसे क्या सुनाई दी? आवाज़ें सुनाई देने लगी। उसे लगा जैसे कोई बहुत दुखी भरी आवाज़ से बातें कर रहा हो। जैसे उसे लगा कि कोई दुख भरी आवाज़ में बातें कर रहा हो। पेज नंबर फिफ्टी फोर निकालिए। निकाल रहा हो। उसने आवाज़ों को ध्यान से सुनने का प्रयास किया। उसने आवाज़ों को ध्यान से सुनने का प्रयास, प्रयास मतलब क्या होता है? कोशिश। उसने आवाज़ों को ध्यान से सुनने की कोशिश की। उसे लगा कि आवाज़ें नदी और वृक्ष से आ रही है। उसे क्या लगा कि आवाज़ें जो बात कर रहा है वो कहाँ से आ रही है? नदी और वृक्ष से आ रही है। नदी और वृक्ष आपस में कुछ बातचीत कर रहे थे। नदी और वृक्ष आपस में क्या कर रहे थे? दोनों बातें कर रहे थे। शेखर ध्यानपूर्वक उनकी बातें सुनने लगा। शेखर क्या करने लगा? उनकी बातें सुनने लगा। वृक्ष, वृक्ष क्या कहते हैं नदी से?
वृक्ष, नदी बहन कैसी हो? वृक्ष ने क्या कहा? नदी बहन कैसी हो? नदी ने कहा, वृक्ष भाई, मैं तो देखो दिन पर दिन छोटी होती जा रही हूँ। नदी ने क्या कहा? वृक्ष भाई, देखो मैं तो दिन पर दिन छोटी होती जा रही हूँ। मेरा जल जो कभी स्वच्छ हुआ करता था, स्वच्छ मतलब क्या होता है? साफ। मेरा जल कभी साफ हुआ करता था, कितना गंदा हो गया है। नदी ने क्या कहा? मेरा पहले जल कितना साफ हुआ करता था, आज देखो कितना गंदा हो गया है। मुझे तो अपने अंदर ही दुर्गंध आती है। दुर्गंध मतलब क्या होता है? बदबू। मुझे तो अपने अंदर ही बदबू आती है। ये मनुष्य कारखानों की गंदगी और नालों का गंदा पानी मुझ पे ही छोड़ देते हैं। नदी ने क्या कहा कि ये मनुष्य कारखानों की गंदगी और नालों का जो गंदा पानी होता है वो सब मुझ पर छोड़ देते हैं। लगता है मैं कुछ दिनों में सूख जाऊंगी। क्या कहा नदी ने? लगता है मैं कुछ दिनों में सूख जाऊंगी। वृक्ष, हाँ बहन तुम ठीक कहती हो। वृक्ष ने क्या कहा? हाँ बहन तुम ठीक कहती हो। मुझे ही देखो, मेरे परिवार के कुछ ही सदस्य बचे हैं। वृक्ष ने क्या कहा? मेरे परिवार के कुछ ही सदस्य बचे, बाकी सबको तो मनुष्य ने अपने उपयोग के लिए काट डाला है। क्या कहा? बाकी तो मनुष्य ने मुझे अपने उपयोग के लिए काट डाला है। तो रात दिन डरता हूँ कि ना जाने कब मैं भी उनका शिकार बन जाऊं। वृक्ष ने क्या कहा? अब मैं डरता हूँ कि रात दिन रात दिन डरता हूँ कि कब ना जाने मैं भी उनका शिकार बन जाऊं। हवा बहन तुम बताओ तुम्हारा क्या क्या तुम्हारी क्या दशा है? फिर क्या कहा वृक्ष ने? हवा बहन तुम बताओ तुम्हारी क्या दशा है? तो हवा ने कहा, मेरा जो हाल है वह मत ही पूछो। हवा ने क्या कहा? मेरा जो हाल है वह तो मत पूछो, मेरा तो दम घुटने लगा है। हवा ने क्या कहा? मेरा दम घुटने लगा है। कारखानों से और वाहनों से निकलते धुएं ने तो मुझे बीमार कर दिया है। हवा ने क्या बताया अपना? कारखानों से और वाहनों से निकलने वाले जो धुएं से धुएं से इसने मुझे बीमार कर दिया है। वृक्ष भाई तुम्हारी संख्या जब अधिक थी, वृक्ष भाई तुम्हारी जब संख्या अधिक थी तब मुझे तब तुम मुझे साफ कर देते थे। हवा ने क्या कहा वृक्ष से? हवा भाई, वृक्ष भाई तुम्हारी संख्या जब अधिक थी तब मुझे आप साफ कर देते थे, अब तुम्हारी संख्या कम हो जाने के कारण मेरी बीमारी बढ़ती जा रही है। जब वृक्ष ज़्यादा थे तो हवा साफ हो जाती थी। और जब अब पेड़ पौधे कम हो गए हैं तो उसने क्या कहा, मेरी बीमारी बढ़ते जा रही है। वृक्ष नदी और हवा की बातें सुनकर मिट्टी बोल पड़ी। कौन बोल पड़ी? मिट्टी बोल पड़ी। मिट्टी, मेरी दशा भी तुम सबके जैसी है। क्या कहा मिट्टी ने? मेरी दशा भी तुम सबके जैसी है। मनुष्य के लिए अन्न फल उपजाते उपजाते तो मेरी शक्ति ही समाप्त हो गई है। क्या कहा मिट्टी ने कि मेरी दशा भी तुम जैसी है। मनुष्य अपने अन्न फल के लिए उपजाते उपजाते मतलब क्या होता है? उगाना। क्या होता है बेटा? उगाना। तो मेरी दशा भी तुम जैस सबके जैसी है। मनुष्य के लिए अन्न फल उपजाते यानी उगाने की तो मेरी शक्ति ही समाप्त हो गई है। मनुष्य मुझसे अधिक अन्न फल और सब्जियां चाहता है। मनुष्य मुझसे क्या चाहता है? अधिक फल, अधिक अन्न और सब्जियां चाहता है। इसलिए रासायनिक उर्वरक डालता है और मुझे रोगी बना देता है। उर्वरक, उर्वरक मतलब जो अपन उपजाऊ बनाने के लिए ज़मीन में जो खाद डालते हैं ना, उसे क्या कहते हैं? उर्वरक। और रोगी, रोगी मतलब बीमार। तो मुझे क्या अधिक फल अन्न सब्जी के लिए मनुष्य क्या करता है? रासायनिक उर्वरक डालता है और मुझे बीमार बना देता है। फिर सबकी बातें सुनकर वृक्ष बोला, वृक्ष, मनुष्य अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हमारा दुरुपयोग करते हैं। मनुष्य अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए क्या करते हैं? दुरुपयोग। मनुष्य अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हमारा दुरुपयोग करते हैं। दुरुपयोग मतलब गलत उपयोग। जल, वायु और भूमि को प्रदूषित करते हैं। जल, वायु और भूमि को क्या करते हैं? प्रदूषित करते हैं। अगर ये ऐसा ही करते रहे तो हम नष्ट हो जाएंगे और यदि हम ना रहे तो मनुष्य भी नहीं बच पाएगा। वृक्ष ने क्या कहा? मनुष्य अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हमारा गलत उपयोग करते हैं, इससे जल, वायु और भूमि को प्रदूषित करते हैं। अगर ऐसा ही हाल रहा तो पेड़ पौधे कुछ तो कुछ नहीं रहेंगे, हम नहीं रहेंगे और हमारे कारण मनुष्य भी नहीं बच पाएंगे। तब शेखर ने कहा, आप सब घबराइए मत। शेखर ने क्या कहा? आप सब घबराइए मत, अब मनुष्य आपके महत्व को जान रहा है। क्या कहा शेखर ने? कि आप सब मत डरिए, आप सब के महत्व को अब मनुष्य जानने लगा है। पुस्तकें, समाचार पत्र, रेडियो, टीवी ऐसे बहुत से साधन हैं जिस जिनसे मनुष्यों को प्रदूषण न फैलाने की और वृक्ष न काटने की शिक्षा दी जा रही है। क्या कहा शेखर ने कि आप घबराइए मत, अब मनुष्य आपके महत्व को समझने लगा है। ये खबरें कहाँ कहाँ आती है?
पुस्तकें में समाचार पत्र, रेडियो, टीवी ऐसे बहुत से साधन हैं जिसमें मनुष्य को प्रदूषण न फैलाने की और वृक्ष न काटने की शिक्षा दी जा रही है। वृक्ष, नदी, मिट्टी और हवा एक साथ बोल उठे। नदी और मिट्टी और हवा सब एक साथ बोल उठे, क्या तुम सच कह रहे हो? क्या कहा? क्या तुम सच कह रहे हो? शेखर, एकदम एकदम सच। चलो अब सब मुस्कुरा दो। शेखर ने कहा, एकदम सच। चलो अब तुम सब मुस्कुरा दो। शेखर की मम्मी उसे ढूंढती हुई आई और हाथ पकड़कर ले गई। फिर उसके बाद क्या हुआ? शेखर की मम्मी आई उसे ढूंढते हुए और हाथ पकड़कर ले गई। ठीक है? तो अधिक से अधिक पेड़ पौधे लगाना चाहिए जिससे वायु प्रदूषण ना होगा। मिट्टी में ज़्यादा मिट्टी में ज़्यादा खाद, रासायनिक खाद नहीं डालना चाहिए। और नदी नाल, नदी में कारखानों का धुआँ और क्या कहते हैं, नालों का गंदा पानी बहने नहीं देना चाहिए, इससे साफ़ रहेगा। इस ये कहानी किसने लिखा था बेटा? नीलम रानी ने, ठीक है? आप लोग इसको रीडिंग करेंगे और इसका शब्द ज्ञान करेंगे, ठीक है? शब्द ज्ञान देखिए, प्रदूषण प्रदूषण मतलब क्या होता है? दूषित करना या दोषयुक्त बनाना। प्रयास प्रयास का क्या होता है? कोशिश। स्वच्छ स्वच्छ क्या क्या होता है? साफ़। दुर्गंध का बदबू, उपजाऊ का उगाना, उर्वरक। फर्टिलाइज़र वह रासायनिक खाद है जो भूमि की उपजाऊ शक्ति बढ़ाता है। रोगी का बीमार और दुरुपयोग का गलत उपयोग आप इसको करेंगे। कल हम इसका अभ्यास करेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में। ओके बेटा, बाय।